Mastery learning model. Mastery learning model जैसे कि हमें नाम से ही पता चल रहा है कि ये आपको मास्टरी देगा किसी भी सब्जेक्ट में या जो भी आप काम करोगे उसमें आप पूरे अच्छे से परफेक्ट हो जाओगे। Mastery learning model is where the student are expected to master a learning objective और a goal before they can move on to the next goal. यानी कि mastery learning model के अंदर जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये तो कम से कम हम अचीव करेंगे, जो हमारा गोल है या ऑब्जेक्टिव है वो हम अचीव कर लेंगे उसको पढ़ के, तो ये हमें उस नेक्स्ट गोल पर जाने से पहले हम एक अपना गोल कंप्लीट कर चुके होंगे। यानी कि जो हमने काम कंप्लीट किया है उसमें हम अब मास्टरी ले चुके हैं। अब जैसे कि हम चैप्टर वाइज जब स्टडी करते हैं किसी भी सब्जेक्ट की, जब हम फर्स्ट चैप्टर पढ़ लेते हैं तो और नेक्स्ट चैप्टर जब हम पढ़ने बैठते हैं तो फर्स्ट चैप्टर में क्या है, हमें उसकी पूरी नॉलेज हो जाती है अगर हम उसको अच्छे से पढ़ते हैं। तो इसी तरीके से हमारा mastery learning model भी है कि हम क्या करेंगे, जो फर्स्ट जो हमारा गोल होगा या हमारा जो भी हमने ऑब्जेक्टिव सेट किया है हम पहले उसको अटेन करेंगे, जो कि हम मास्टरी उसके अंदर हासिल कर लेंगे और फिर जो है हम अपने नेक्स्ट गोल की तरफ जाएंगे। This is a model that was first described in 1960s and has been proven effectively by many researchers. इस मॉडल को जो है 1960 का जो दशक था उस टाइम के अंदर जो है बनाया गया, उसको डिस्क्राइब किया गया, बताया गया और बहुत सारे रिसर्चर्स ऐसे थे जो कि इसको एक्चुअल में इफ़ेक्टिव मान रहे थे कि जो हम गोल सेट कर रहे हैं अगर हम mastery model के अकॉर्डिंग करेंगे, उसके थ्रू learning कर रहे हैं तो हम अचीव कर रहे हैं हमारे जो भी ऑब्जेक्टिव्स थे। लेकिन ये जो मॉडल है फेमस हुआ J B Carroll and B S Bloom की वजह से। अकॉर्डिंग टू कारोल, कारोल क्या बोलते हैं, mastery learning is depend upon the aptitude of the person concern. यानी कि mastery learning किसके ऊपर डिपेंड कर रही है कि aptitude of the person concern, यानी कि जो पर्सन है जो उसको अचीव करना चाह रहा है उसके एप्टीट्यूड के ऊपर डिपेंड करेगी। एप्टीट्यूड मीन्स योग्यता, कि हमारे अंदर क्या क्वालिफिकेशन है, क्या हमारे अंदर एबिलिटी है किसी काम को करने की, उसी से रिलेटेड ही हम mastery learning कर पाएंगे। अब जैसे कि कोई इंसान होता है वो अगर कुछ अचीव करना चाह रहा है, कोई गोल अचीव करना चाह रहा है, उसके अंदर वो योग्यता भी तो होनी चाहिए, तभी वो उस गोल को हासिल कर पाएगा। Whatever the aptitude, the learning will also be equal to that. जो भी हमारा एप्टीट्यूड रहेगा, योग्यता रहेगा, उसी के अकॉर्डिंग ही हम अपनी जो हमारी learning होगी वो भी बराबर ही रहेगी, सेम सिचुएशन रहेगी। अब जो है हमारा mastery learning model के अंदर हम एलिमेंट्स कर रहे हैं, जिसके अंदर हमारा फर्स्ट पॉइंट है फोकस। इस जो मॉडल है ये हमारा mastery learning model, इसका मेन फोकस क्या है?
The main objective of this model is to acquire a satisfactory level of performance in the school subjects. यानी कि इस जो हमारा मॉडल होगा इसका मेन ऑब्जेक्टिव यही होगा कि हमें जो स्कूल के अंदर हम जो सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, जो पढ़ा रहे हैं, उसके अंदर जो है हम क्या चाह रहे हैं बच्चे से कि वो क्या सीखे, कितना परफॉर्म करे उस लेवल पे, वो सेटिस्फैक्ट्री लेवल तक पहुंचने तक जो है हमारा मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि हम उसको अचीव करें, हम सेटिस्फैक्ट सेटिस्फाई हों जो भी हम काम कर रहे हैं। मतलब कि जैसे कि आप एक हिस्ट्री का चैप्टर पढ़ा रहे हैं स्टूडेंट को, अगर वो सेटिस्फाई ही नहीं हुआ, आपकी आपने जो पढ़ाया उसको समझ ही नहीं आया, उसको कुछ जो एक्स्ट्रा चीज़ें और चाहिए थी जिसकी वजह से वो अच्छे से और सीख पा रहा है, अगर आप वो उसको प्रोवाइड नहीं करें, यानी कि वो उसको सेटिस्फाई नहीं कर पा रहे हो आप, तो इसी तरीके से जब तक हम अपना ऑब्जेक्टिव जो मेन हमारा गोल है अचीव करने में हम सेटिस्फाई फील नहीं कर सकते, तो तब तक इसका जो ऑब्जेक्टिव है मॉडल का अचीव नहीं होगा। This models aim at controlling the pace of the student. या इसका मेन जो है कि हम स्टूडेंट की गति, पेस यानी कि गति किस तरीके से वो आगे बढ़ सकता है उसको कंट्रोल करेंगे। His aptitude, कैसी उसकी योग्यता है इसको चेक करेंगे। His prior knowledge of the subject, ये भी देखेंगे कि उसके पास इसी सब्जेक्ट से रिलेटेड पहले क्या नॉलेज है। जब बच्चा जो है फिफ्थ से सिक्स क्लास में जाएगा तो वहाँ से जो है एसएस जो है नया सब्जेक्ट हमारा ऐड होता है।
यानी कि क्या ये मेथड अप्लाई हम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, इस पर कहना थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि इसमें सेटिस्फैक्ट्री लेवल अचीव करवाना होगा परफॉर्मेंस के लिए। नेक्स्ट आता है हमारा सिंटेक्स। सिंटेक्स के अंदर क्या आएगा, इंडिविजुअलाइज्ड इंस्ट्रक्शन प्रोग्राम मॉड्यूल। इसके अंदर जो है हम सिलेबस को एक्सप्लेन करेंगे स्टूडेंट को कि क्या सिलेबस है हमारा, स्टेप होंगे जो जो हम फॉलो करेंगे। यानी कि एक टीचर जो है सबसे पहले देखेगा कि क्या बच्चे विश्वास कर रहे हैं और क्या उनके ऑब्जेक्टिव हैं, बिलीफ्स एंड ऑब्जेक्टिव। फिर उसके बाद वो जो है paid attention to the learning process and the learner related environment. फिर वो देखेगा कि किस तरीके से हमें जो है learning प्रोसेस कराना है, किस तरीके से हम पहले क्या पढ़ाएंगे, फिर क्या करेंगे, फिर टेस्ट लेंगे या एवल्यूट करेंगे, क्या चीज़ें हमें फॉलो करनी है वो चीज़ देखेगा। और साथ के साथ जो इन्वायरमेंट है, क्लासरूम का इन्वायरमेंट है या बाहर का इन्वायरमेंट है, वो कैसा है उसको भी हम चेक करेंगे। नेक्स्ट आएगा systematic organisation of behavioural objective, कि किस तरीके से हमें जो है ऑब्जेक्टिव जो है बिहेवियर के अंदर जो है चेंज लाते जाएंगे हम स्टूडेंट के, और किस तरीके से हम उन ऑब्जेक्टिव को अचीव करेंगे। अब जो नेक्स्ट है हमारा to develop that learning material which will be helpful in fulfilling the objectives, यानी कि जो भी हमारे ऑब्जेक्टिव होंगे अब हमें उनको अचीव करने के लिए एक learning मटेरियल बनाना पड़ेगा कि किस तरीके से हम बच्चों को सिखाएंगे, क्या हमारे नोट्स होंगे, क्या हमें बुक्स को फॉलो करना है, या फिर जो एक्स्ट्रा मटेरियल है, न्यूज़पेपर है, जर्नल है, या कुछ भी चीज़ें हैं जिनसे हम एक्स्ट्रा नॉलेज भी बच्चों को देना चाहें, यानी कि क्या-क्या चीज़ें हम इंक्लूड करेंगे मॉडल के अंदर जिससे जो है बच्चे अच्छे से सीख पाएँ। To bring all the factor closer whether the student, the teacher and the subject matter. Her factor को पास लेके आना है हमें, दूर नहीं लेकर जाना। यानी कि जो हमारे टीचर होंगे, स्टूडेंट होंगे और जो वो पढ़ा रहे होंगे, यानी कि सब्जेक्ट मैटर जो जिस सब्जेक्ट के बारे में वो बात कर रहे होंगे, वो सारे एक दूसरे से रिलेट होने चाहिए, एक दूसरे के पास होने चाहिए। यानी कि टीचर को सब्जेक्ट के बारे में अच्छी भी नॉलेज होनी चाहिए, साथ के साथ जो है उनको स्टूडेंट का भी देखना है। स्टूडेंट को टीचर का बिहेवियर भी दिखेगा, यानी कि टीचर को अच्छे से बिहेव भी करना पड़ेगा और साथ के साथ उसको नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी जो कि हमारा सिलेबस के अकॉर्डिंग वो सीखना चाहेगा। इसी तरीके से जो हमारा सब्जेक्ट मैटर होगा वो इस तरीके का होना चाहिए कि जो टीचर है जो पढ़ा रहा है उसको भी वो आता हो और साथ में जो स्टूडेंट है उसको भी उसको सिखाना है, यानी कि जो टॉपिक है हमारा उससे ही रिलेटेड सब्जेक्ट मैटर होना चाहिए, तभी जो है बच्चा अपना ऑब्जेक्टिव या टीचर जो है अपनी गोल अचीव कर पाएगी। यानी कि हमारा सब्जेक्ट जो है वो फिक्स होना चाहिए जो कि हमें पढ़ाना है क्लासरूम के अंदर। नेक्स्ट आता है keep eye on the progress of student through proper feedback.
बच्चों के ऊपर ध्यान रखना चाहिए और उनसे एक प्रॉपर फीडबैक लेते रहना चाहिए, यानी कि टाइम टू टाइम उनसे पूछते रहना चाहिए कि आपको समझ आया या नहीं आया। अगर स्टूडेंट को समझ नहीं आ रहा है तो उसको थोड़ा सा अलग चेंजमेंट करके उसको समझाने की कोशिश करें, क्योंकि जैसे कि मैथ्स के क्वेश्चन होते हैं, कोई बच्चा होता है जो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट होता है, वो एकदम से सीख जाता है उस चीज़ को, लेकिन कुछ बच्चे होते हैं जो कि वो नहीं सीख पाते। तो अलग अलग मेथड से भी हम एक ही क्वेश्चन को निकालना सिखा सकते हैं बच्चों को स्टेप वाइज। तो इसलिए हमें ध्यान देना चाहिए कि अगर उसको समझ नहीं आ रहा तो उसको भी सिखाना चाहिए साथ के साथ, और फीडबैक लेना बहुत ज़रूरी है। उसी से हमें पता चलेगा कि क्या हमारा ऑब्जेक्टिव अचीव हो पा रहा है या नहीं हो पा रहा, जो कि हमने मॉडल के अंदर डिसाइड किया था। ये हमारा जो है सिंटैक्स कंप्लीट होता है। सिंटैक्स के अंदर इंडिविजुअलाइज्ड इंस्ट्रक्शन प्रोग्राम मॉड्यूल के बारे में हमने इसमें पढ़ा है। अब नेक्स्ट आता है सोशल सिस्टम की। सोशल सिस्टम के अंदर अब हमें इस मॉडल के अकॉर्डिंग क्या करना है। Interaction between student and teacher. Her model के अंदर हमने एक चीज़ देखनी है, ये कॉमन ही रहेगी कि स्टूडेंट और टीचर के बीच में इंटरेक्शन होगा, यानी कि बातचीत होगी। In this model the teacher help the student to gain the mastery over the subject. इसके अंदर जो है टीचर मदद करेगा बच्चों की कि वो मास्टरी उसके अंदर हासिल कर पाए, यानी कि जो वो पढ़ा रहे हैं उसके अंदर वो अपना गोल अचीव कर पाएँ। और उसके अंदर एकदम से जब उनसे मान लेते हैं हम, अब हम Learning And Teaching पढ़ रहे हैं तो learning क्या होता है एकदम से अगर आपसे कोई पूछे तो आप उसको अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएँ, यही तो होगा मास्टरी। अगर आप learning और teaching का मीनिंग ही अगर किसी को नहीं बता पाएंगे तो क्या आप अपने आप को मास्टरी बोलेंगे उस चीज़ में कि आपने क्या है learning और teaching का मीनिंग तक आपको आता नहीं और आपको पूरी बुक आपने पढ़ ली, तो वो मास्टरी हमारी नहीं होगी। यानी कि हम उसके अंदर एक्सपर्ट हो चुके होंगे एंड तक। He has to keep eye on their individual difference by subdividing the subject matter into small units. अब इसके अंदर जो है स्टूडेंट या फिर टीचर दोनों को ही ध्यान रखना पड़ेगा। इंडिविजुअल जो होता है हर अल, कोई अलग अलग होता है, उनको कोई सब्जेक्ट पसंद आता है, किसी को कोई आता है, किसी को जो है एक बार में पूरी यूनिट करना पसंद होता है और किसी को एक स्मॉल पार्ट करना पसंद होता है। यानी कि अपने अकॉर्डिंग ही वो क्या है, अपने अकॉर्डिंग उसको स्मॉल यूनिट्स या लार्ज यूनिट्स में डिवाइड करेगा और स्टडी करेगा। The teacher is equally responsible for both failure and the success of his student. Teacher जो है फेलियर का और जो सक्सेस हो जाएंगे स्टूडेंट दोनों के अंदर रिस्पॉन्सिबल रहेगा इस मॉडल के अंदर। अगर बच्चा सक्सेसफुल होता है तो वो किस तरीके से वो अचीव कर पाया उस चीज़ को, लेकिन अगर जो बच्चा है फेलियर है उसके अंदर, यानी कि वो अचीव नहीं कर पाया उसका गोल, तो वो क्यों नहीं कर पाया, इसके लिए भी क्या है टीचर ही रिस्पॉन्सिबल रहेगा।
क्योंकि ये मॉडल जो है हमें सबसे चीज़ इम्पोर्टेंट क्या बता रहा है कि टीचर का ही मेन रोल रहेगा गोल को अचीव करवाने में। अगर टीचर उसको अचीव नहीं करा पा रहा, यानी कि वो बच्चे को अच्छे से समझा ही नहीं पा रहा, तो वो बच्चा भी नहीं सीख रहा। उसको अगर एक बच्चे को धीरे से समझ आ रहा है, एक को जो है बहुत जल्दी समझ आ जाता है आपका एक्सप्लेन किया हुआ, यानी कि दोनों के केस में आप ही रिस्पॉन्सिबल होंगे। क्योंकि अगर आप एक जो बहुत इंटेलिजेंट बच्चा है वो जल्दी सीख रहा है और आप जो बच्चा धीरे एवरेज है और धीरे धीरे सीख रहा है उसको अगर आप इग्नोर कर रहे हैं क्लास के अंदर और बस एक ही बच्चे के ऊपर यानी कि इंटेलिजेंट बच्चों के ऊपर ही ध्यान दे रहे हैं, तो जो एवरेज बच्चे होंगे वो क्या है, उनका अचीव नहीं हो पाएगा गोल जो भी आपने सेट किया है। तो इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल रहेगा, बच्चे थोड़ा ना रिस्पॉन्सिबल रहेंगे, यानी कि टीचर रिस्पॉन्सिबल रहेगा उसके लिए। Next one is social system, यानी कि सोशल सिस्टम के अंदर क्या होगा कि हम जो हमने कंसेप्ट attainment model किया उसके अंदर भी हमने एवल्यूट किया कि क्या बच्चे एक्चुअल में लर्न कर पाए या नहीं उस चीज़ को। इसी तरीके से हम mastery learning model के अंदर भी चेक करेंगे कि क्या बच्चे अचीव कर पाए उस चीज़ को या नहीं जो हम उनको सिखाना चाह रहे हैं। इस मॉडल के अंदर लेकिन हम पूरी क्लास को टेस्ट नहीं करेंगे, इसके अंदर हम अलग-अलग बच्चों को अलग-अलग तरीके से टेस्ट करेंगे। यानी कि this model does not believe in evolution of the entire class performance, rather it emphasis upon the diagnostic test. ये जो है डायग्नोस्टिक टेस्ट के ऊपर डिपेंड करेगा, ना कि पूरी क्लास के परफॉर्मेंस के ऊपर। अब डायग्नोज का मतलब क्या होता है, अब जैसे डॉक्टर, आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है, बीमारी होती है, तो आप डॉक्टर के पास जाते हो, वो क्या है आपका डायग्नोज करता है, यानी कि आपकी हर चीज़ के बारे में वो जानकारी लेता है आपसे, यानी कि आप पूरा का पूरा आपकी हर चीज़ को चेक करेगा। तो इसी तरीके से टीचर भी क्या है क्लास के अंदर आपको अच्छे से ओवरऑल चेक करेंगे, यानी कि किस तरीके से आप किस सब्जेक्ट के अंदर कितना अचीव कर रहे हैं और किस सब्जेक्ट के अंदर आपकी परफॉर्मेंस जो है लो है, ये चीज़ें चेक करेगा। This diagnostic test represent such special programs as every student has to undergo. इनके अंदर हर स्टूडेंट को जाना पड़ेगा, एक जैसे कि सेटअप बना देंगे कि पहला हमारा टेस्ट ये है, फिर ये है, यानी कि level wise F A one, F A two, F A three, F A four, बीच में एसेज होते हैं हमारे, यानी कि इन चीज़ों का एक हम लेवल बनाएंगे जिससे हम बच्चे की परफॉर्मेंस को मेज़र करते रहेंगे। The model believes in analyzing the fact whether the student has gained mastery or control over the subject, achieved the required objective. Means क्या बच्चा जो है एक्चुअल में मास्टरी हासिल कर पाया है सब्जेक्ट के अंदर, उसको पूरा कंट्रोल आ चुका है सब्जेक्ट के ऊपर, यानी कि जैसे कि कोई हम जैसे कि अकाउंट सब्जेक्ट होता है या फिर कोई और सब्जेक्ट हम प्रैक्टिकल सब्जेक्ट लेते हैं मान के चलते हैं, तो क्या बच्चा उसके अंदर पूरी चीज़ें उसको समझ पा रहा है अच्छे से या नहीं समझ पा रहा है, इस चीज़ को हम चेक करेंगे डायग्नोस्टिक टेस्ट के थ्रू। और ये पूरी क्लास का होगा, लेकिन इंडिविजुअल की परफॉर्मेंस को मेज़र किया जाएगा उन्हीं के टेस्ट के बेसिस पे।
अब नेक्स्ट हमारा आता है एप्लीकेशन, यानी कि ये कहाँ कहाँ पर हेल्पफुल है ये मेथड हमारा, ये मॉडल जो है कहाँ कहाँ पर हम इसको ईजिली यूज़ कर सकते हैं। ये सबसे पहले है डेवलपिंग सेल्फ इनिशिएशन, मीन्स खुद के लिए एक दिशा बना पाए, यानी कि जो स्टूडेंट है या टीचर है वो एक अलग से अपना वे निकाल पाए कि किस तरीके से टीचर ये सोच पाए कि किस तरीके से मुझे बच्चे को पढ़ाना है, और लर्नर जो है ये सोच पाए कि किस तरीके से मैं इस चीज़ को सीख सकता हूँ, यानी कि खुद का ही एक दिशा डिसाइड करना, रास्ता डिसाइड करना कि कहाँ पर मुझे जाना है और किस तरीके से हम इसको अचीव करेंगे। It helps in developing problem quality solving qualities. इस मेथड के थ्रू हम जो है डेवलप कर पाएंगे कि प्रॉब्लम सॉल्विंग क्वालिटीज़ जो होती हैं बच्चे के अंदर, गुण होते हैं, उनको हम डेवलप कर पाएंगे। एंकरेज करेंगे सेल्फ एनालिसिस एंड इंस्पिरेशन। हम बच्चों को एंकरेज करेंगे कि वो अपने आप को एनालाइज करे, यानी कि अपने आप को देखे कि मैं कहाँ था और अब मैं कहाँ पर हूँ, यानी कि क्या मैं डेवलप कर पा रहा हूँ उस चीज़ के अंदर या नहीं कर पा रहा है। बच्चा अपने आप ही उस चीज़ को चेक करे और इंस्पायर हो, यानी कि कोई अगर आपको अच्छा लग रहा है तो उससे आप इंस्पायर, कुछ ना कुछ नई चीज़ें उससे सीखें। Helps slow learner in gaining self confidence and hope for success. जो हमारे स्लो लर्नर्स होते हैं, लो लर्नर्स होते हैं, एवरेज होते हैं या बिलो एवरेज होते हैं, उनके अंदर कॉन्फिडेंस लाता है कि आप ये चीज़ अचीव कर सकते हैं। उनके अंदर विश्वास जो है डेवलप कर पाएंगे जो हमारे टीचर होंगे अगर वो इस मेथड को यूज़ करेंगे। And hope for the success, और वो भी क्या है कि सक्सेस अचीव कर सकते हैं, उनको इस तरीके से बताया जाएगा कि आप इस सब्जेक्ट के अंदर अगर आपको वो नहीं आ रहा है लेकिन आप फिर भी कर सकते हैं, उनको इस तरीके से मोटिवेट किया जाएगा। Helps in obtaining a satisfactory level of performance in school subject. ये जो होता है हमारा मॉडल, इसका मेन ऑब्जेक्टिव ही यही होता है कि हम स्कूल सब्जेक्ट, जो स्कूल्स के अंदर जो सब्जेक्ट हैं, जो हमारा गोल है उससे रिलेटेड जो सब्जेक्ट है, हम उनके अंदर मास्टरी हासिल कर पाएँ। Helps the student to work at his own pace, वो कितना कर सकता है उसके अकॉर्डिंग ही काम करें, यानी कि अपने आप ही अपने अकॉर्डिंग ही काम करे कि वो कहाँ तक जा सकता है, वो इस चीज़ को देखे और काम करे। ये जो है हमारा मॉडल, ये इन सब चीज़ों में एप्लीकेशन है, ये अप्लाई होता है। जैसे ही हमने जो है कंसेप्ट attainment model किया था, इसी तरीके से उसमें भी पांच हमारे एलिमेंट्स थे और इसमें भी पांच एलिमेंट्स हैं। आप नॉर्मली बस इनको स्टडी करके देखें और दोनों मॉडल्स के बीच में आपको अलग-अलग डिफरेंस नज़र आने लगेगा। ये हमारा मॉडल जो है mastery learning model कंप्लीट होता है। अब।